तो आज आप सभी का टेस्ट है और यहां पर हम मारवार के इतिहाद से संबंदित जो हैं वो प्रश्ण करने वाले हैं और इसके साथ में हम करेंगी कच्छवाह राजवनसे से संबंदित कुछ प्रश्ण ठीक है और वो भी प्रश्ण जो कि आपके एक्जाम में पहले पूछ पूछे गए हैं चाहे वो विध्यारती 2nd grade के त्यारी करने वाला हो या 3rd grade के त्यारी करने वाला हो ठीक है तो यहां पर वही प्रश्ण में आप लोगों से पूछूंगी जो कि आपके एक्जाम में आयो हुए हैं क्योंकि पिछले वर्स के जो प्रश्ण होते हैं वो करना बहुत जरूरी होता है कई बार examiner जो है वही प्रश्ण थोड़ा से घुमा कर जो है वो आपकी exam में पूछ लेगा तो चलिए start करते हैं और last में बताईएगा कितने प्रश्ण आपके सही गए हैं topic आपने बहुत अच्छे से पढ़ लिया है मैंने आप लोगों को बहुत अ पंद्रे सो बहातर तीहत्तर इसवी में अकबर ने जोदपुर किसको सुपुर्द किया अकबर ने जोदपुर जो है किसको सुपा पंद्रे सो बहातर तीहत्तर में RPSC सेकिंड ग्रेट का question है ये तो आप सभी देख लीजिए कि आपके कैसे प्रश्ण आते हैं क्योंकि रा आरो ही नाम जो है वो अकबर की अधिन्ता सुईकार करने वाले हैं ठीक है तो अब बताईए कि इसमें से जोदपुर किसको सुपा था अकबर ने डेट यहां पर यदि आप धिहान देंगे तो आपको आंसर बहुत अच्छे से मिल जाएगा 1572 73 तो फटा-फट से जो है वो कि अकबर जो है 1570 में नागोड दर्वार लगवाता है ठीक है तो नागोड दर्वार वो क्यों लगाता है ताकि अकबर को यह पता लग सके कौन से राजपूर साशक उसके पक्ष में हैं और कौन से उसके विपक्ष में हैं यहां पर जोदपुर जो है किसको सौपा था पी 1572 में तो हम में यह पता लगता है राय सींग को सौपा था ठीक है तो यह सही उत्तर है अकवर ने अपनी 1570 इस्वी की नागोर यात्रा किसा में जोद पुर्दुर्ग किसको सुपुर्द किया तो देखिए कोशन वही रहता है लेकिन थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे थोड़ा सा जो है वो घुमा कर पूछ लिया है और पीसी सेकेंड गेट 2010 में ये प्रशन पूछा गया है इसलिए मैं आपको बोलती हूँ कि लास्ट जो भी प्रशन होते हैं एक्जाम में आए हुए वो आपको जरूर करने चाहिए चाहिए आप किसी भी सब्जेक्ट के हो तो यहाँ पर आप्शन जो है वो जोदपूर के उदे सिंग बीका नेर के राय सिंग आमेर के मान सिंग या रन थंबोर के सुर्जन हाडा तो बताइए इसका सही उत्तर जो है वो क्या रहने वाला है तो क्या रहेगा इसका सही आंसर तो देखिये यहाँ पर जो आंसर रहेगा यहाँ पर भी आंसर रहेगा Bicanair के Rai Sing क्योंकि हम देखते हैं 1570 में जो कल्यानमल हैं वो नागोर दरवार में आते हैं अक्वर के दौरा जो लगाया जाता हैं यहाँ पर Rai Sing को लेकर भी आते हैं यानि राय सिंग जो है वो तीन वर्ष तक जो है वो जोदपूर के शाशक रहते हैं ठीक है 1570 में जो है आजाते हैं यहां पर लेकिन हमें कितावों में यह देखने को मिलता है कि 1572-73 में अकवर ने जोदपूर जो है इनको सौपा था यहां जो है चंद्रसेन जब यहां से च होता है तो नागोर यात्रा के समय जोदपूर दुर्ग जो है राय सिंग को सौपा गया था और यह प्रशन भी बिल्कुल सही है 1572-73 में अकवर ने जोदपूर किसको सौपा था विकानिर के राय सिंग को कंफ्यूज नहीं होना है सुमेल का युद्ध अब देखिए यहां 1544 और दिसंबर 1544 तो कितना अधूरा सा प्रशन पूछा है बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए क्योंकि सुमेल का युद्ध लड़ा गया अब जिसने डेटेल में नहीं पड़ा है तो वो यही डूनता रह जाएगा सुमेल क्या ठीक है तो गिरी सुमेल का युद्ध कवुंबर में या दिसंबर में से इस इस में इतीहाज में दिखिए जो डेट होती है उनको याद करने का के Alberta केवल एक ही तरीका होता है कि आप sequence में याद करें जितने भी शाष्कों के बारे में आप पढ़ रहे हैं sequence में याद करें कि इनके बेटे का नाम क्या था ठीक है उनके बेटे का नाम क्या था कौन सा युद्ध जो है वो इस वक्त लड़ा गया तो उससे भी जो है वो अंदाजा लगाया जा सकता है तो sequence यदि आप नहीं देखेंगे sequence में याद नहीं करेंगे तो आपको ये date कभी याद नहीं रहेगी और इसकी कोई trick नहीं होती है date याद करने की इनको तो आप बार-बार पढ़ेंगे तो आपको ये हमेशा याद रहेगी यहाँ पर जो उत्तर होगा तो आप याद रखिए कि सर्दियों का महा था ग्रीस उमेल का युद लड़ा गया जन्वरी 1544 इसवी में ठीक है next देखें question अकबर की शाही सैना ने किसके नेतरत्व में जोधपूर पर कबजा किया अकबर की जो शाही सैना थी किसके नेतरत्व में इसने जोधपूर पर कबजा किया हुसेन कुली खा, मान सिंग, बंदायूनी या अबुल पजल तो बताईए कि अकबर की जो शाही सैना थी उसने जोदपूर परकपजा किया था किसके नित्रत्व में फटाफट से जो है वो सोचते जाईए यहाँ पर तो यहाँ पर बात हो रही है जोदपूर परकपजा करने की ठीक है तो यहाँ पर अकवर जो है साही सेना लेकर आता है और इसके जो नितरत्व करता है वह कौन है होसेन कुली खाँ ठीक है तो होसेन कुली खाँ के नितरत्व में जोतपुर परकपजा किया जाता है अक्वर के द्वारा नेक्स्ट देखिए कुशन माल देव के बाद माल देव के बाद मारवार का शाशक कौन बना अब यहां पर कोई भी नहीं अटकेगा उसकी वज़े क्या है मैं आप लोगों को सिक्वेंस में जो है वो सारी चीज़ें पढ़ा चुपी हूँ पढ़ा पढ़ से आप बता दोगे कि माल देव के बाद मारवार का शाशक कौन बना था सोचिए फटापट से और इसका अंसर दीजिए सभी दें ऐसा नहीं है कि कुछ बच्चे केवल देखने में ही लगे रहते हैं कि जो है हम किसी और का देखेंगे कि वो क्या अंसर दे रहा है नहीं आपको जो भी पता है जो भी आपको याद है तो आप बे हिचक जो है वो आप दें इससे कॉंफिडेंस बढ़ता है तो बताइए राव माल देव जिनको बावन युद्धों का विजेता हस्मत वाला राजा ठीक है कहा जाता था तो यहां पर जो आंसर रहेगा यहां रहेगा राव चंदरसेंट ठीक है मारवर्ड के राव माल देव के बाद जो है उत्रादिकारी कौन बनते हैं राव चंदरसेंट बनते हैं और देखिए कनिस्क अनुदेशक परिक्षा 2018 का यह प्रेश्ण है और राव माल देव का भाई जो था मोटा राज उदे सिंह जिसको मोटा राजा की उपादी जो है अख्बहर देते हैं ठीक है तो वह अख्बहर के दिन सुईखार कर लेता है ठीक है राव माल देव के बना दिए राव चंदर सेंग छोटे थे तो इनको बना दिया था उत्रादिकारी इस वज़े से इनके सभी भाईयों में जो है उत्रादिकार के लिए युद संघर्स होता है ठीक है तो यह चीज हम डिटेल में कर चुके हैं चलिए सही है भी आंसर इसका मुगलों के साथ निरंतर संघर संघर्स में रहने वाले मारवाड के साशक थे मारवाड के साशक ऐसा कौन थे जो निरंतर संघर्स करते रहे यानि गद्दी पर बैठे और जब ँनकी म्रत्य अधी हो गई तब तक वह केवल संघर्स ही करते रहे उनका जीवन जो है वो बिलकुल भी आराम से नहीं बीता त ठीक है अजस्वन सींग के बारे में आपने नहीं पड़ा यहां पर दो ही शाशक है मालदेव और चंदरसेंग तो मालदेव के पुत्र ही हैं चंदरसेंग तो क्या रहेगा इसका सही आंसर बिलकुल यहां पर जो सही आंसर रहेगा वह रहेगा भूला विसरा राजा चंदरसेंग ठीक है यह सही रहेगा यह निरंतर जब गद्धी पर बैठे उसके बाद से इनका संगहर्ज रहा और इदनी के बाद अकबर जो मोटा राजा उदे सिंग है उसको जोतपुर का शाशक निक्त कर देता है और फिर मुगल अदीनता सुईकार करने के बाद वो वैवाहिक संबंद भी स्टार्ट हो ज अधर सेंघ, महाराजा जस्वन सिंग फ़स्ट, राओ उदे सिंग, महाराजा अजीत सिंग तो देखिए प्राशन जो है आपने डिटेल में अगर कहानी को पड़ लिया है अब आप से प्राशन जो है कैसे भी पूछ लिया जाये उत्तर आपको पता होता है पटवार परिक्षा 2009 में आया हुआ ये प्रश्ण है तो यहां पर आपको वो शाषक बताना है जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की ऑप्शन देखने है तो बिल्कुल उत्तर वही रहने वाला है क्या रहेगा उत्तर राव चंद्रसेन निमनलकित मैसे मारवाड की किस आशक ने खानवा के युद्ध में महनसांगा को साहता प्रदान की अब जैसे ये प्रश्ण पूछा खानवा का युद्ध आ गया अब डेट जो है वो आपके दिमाग में आ जानी चाहिए कि खानवा का युद्ध कव हुआ था किस-किस के बीच में हुआ था ठीक है अब option देखिए कि महाना सांगा को जो है साहता प्रदान की थी इन चारों में से किसने राव सातल, राव गांगा, राव सूजा, राव माल देव तो खानवा के युद्ध में महाना सांगा को साहता प्रदान की मारवाड की किस साशक ने तो वो लिस्ट जो है वो मैंने आपको बताई भी थी सबी के नाम बताए थे तो यहां पर आंसर रहेगा राव गांगा ठीक है चलिए नेक्स्ट प्रश्ण देखें किस साशक ने 1544 अब 1544 देखते ही आपको याद आ गया होगा कि जन्वरी 1544 में क्या हुआ था गिरी सुमेल का युद्ध हुआ था 1544 इस्वी में बीका नेर का पोनरा दिकार राव जैटसी के पुत्र कलन्यान मल को दिया कॉलिज व्याक्यता 2007 का ये प्रश्ण है राणा ओदे सिंग, शेर्षा सूरी, राव माल देर या अकवर तो यहां पर जो है पल्यान मल को जो है यहां पर दुबारा से अधिकार दे दिया गया था विका नेर का किस साशक ने तो गिरी सुमेल का युद्ध भी आपको याद है ठीक है तो थोड़ा सा आइडिया जो है वो इसी से आपको लग जाना चाहिए इसका सही उत्तर क्या रहने वाला है सभी दो पठापट से आंसर तो यहां पर जो आंसर रहेगा यहां पर आंसर रहेगा सेर्षा सूरी ठीक है गिरी सुमेल का जब युद्ध होता है तो जो मालदेव जो है वो हार जाते हैं तो सेर्षा सूरी जो है वो बीका नेर किसको सौप देते हैं कल्यान मल को सौप देते हैं ठीक है उसके बाद जो है वो राओ कल्यान मल 1570 में नागोर दर्वार में भी उपस्तित होकर मुगल अधिनता भी सुईकार कर लेते हैं यानि सेर्शा सूरी के अधिनता भी सुईकार की और अकवर की अधिनता भी सुईकार करनी जोदपुर और जैसलमेर के साशकों के मद्य परगना पोकरण की अधिकार को लेकर जो विवाद था उसका निप्टारा किस साशक के काल में किया गया कॉलेज व्याकेता का प्रशन है 2007 का अकवर सहाजां जहांगीर औरंजियर जोदपुर और जैसलमेर यानि मारवाड के साशकों के मद्य परगना पोकरण के अधिकार को लेकर कौन सा परगना है पोकरण इसको लेकर जो विवाद था उसका निप्टारा किस साशक के काल में किया गया देखो मारवाड का इतिहाज जब हम पढ़ते हैं तो हम राठो और साशकों के बारे में पढ़ते हैं ठीक है तो कई बच्चे पूछते हैं कि जोत्पूर का जो है वो आपने राजवंस नहीं पढ़ाया है तो मारवार्ड पढ़ा दिया उसमें जोत्पूर आ गया भीकानेर भी आ गया, सब भी शाषतागाई नागोर आ गया, पाली आ गया तो बताई इसका सही आंसर जो है वो क्या रहेगा तो इसका जो आंसर रहेगा सही वो सही रहेगा कि इसका निप्टारा जो है वो सहाजा के शाशनकाल में किया गया था तो बताई आपने इसमें से कुछ पढ़ा है याद है आपको तो क्या मैंने आपको जो है इनके बारे में पढ़ाया दू अस्पा और सिंग अस्पा नहीं पढ़ाया ये तो क्रॉस हो गए ये दोनों ही ठीक है अब आपको बताना क्या है बस दो ही हैं आपके पास एक तो आपके पास है 4000 जात और 4000 सवार या 5000 जात या 5000 सवार तो बताईए इसका आंसर तो देखिए यहां पर जो है आंसर यदि आपको नहीं याद है तो याद कर लीजिए आंसर है 4000 जात और 4000 सवार ठीक है महाराजा गज्य सिंग किसे राज्य के शाषक थे तो राजिस्थान पुलिस कॉंस्टेवल परिक्षा 2020 का प्रेशन है अब आपको ये नहीं सोचना है कि ये तो पुलिस कॉंस्टेवल परिक्षा में आया हुआ हमारे एक्जाम में क्यों आएगा देखो ये चीज सोच रहे है आप तो बिल्कुल गलत सोच रहे हो क्योंकि जो प्रेशन जो है राजिस्थान जी के के यहां पर पूछे गए हैं कंप्यूटर अनुदेशक में पूछे गए हैं फर्स्ट ग्रेट रेट में पूछे गए हैं आपकी एक्जाम में भी आसकता है थर्ड ग्रेट के कि रडर प्रक्राइण शाख का मिलते जुलते प्रस्ण देखे 3 गए थे तो कुश्चन देखिए महाराजा गज सिंग किस राज्य की शाशक थे तो बताए बासवाडा, धौलपुर, डुंगरपुर, जोदपुर, जब भी मैं आपको जब इतिहास पढ़ाती हूँ तो सबसे पहले मैं आपको बोलती है, सिक्वेंस जो है वो आप ध्यान में रखिए ये नहीं कहा रही हूँ कि यही पूझा जाएगा कि इनका फुतर कौन है, उनका पुतर कौन है, ये नहीं लेकिन कई चीज़ें जो है वो clear हो जाती हैं जब हम exam hall में बैठते हैं तो हमारा mind जो है वो इस तरीके से चलता है कि शाहिद मैंने इस में से कुछ पढ़ा है शाहिद कुछ clue मिल जाए ऐसा हो जाता है कई बार sequence जो है वो आपको ध्यान में रखना चाहिए तो यहाँ पर जो जोदपूर के जो शाशक है मारवाड के शाशक है sequence आपने ध्यान में रखा है याद किया है यही मैं हमेशा बताती हूं सभी को यदि आपको प्रशन समझ में नहीं भी आ रहा है और वहाँ पर आप जो हैं दो आप्शन में ऐसे में फस गए हैं कि यह सही होगा या यह सही होगा तब आप जो भी ट्रिक लगाते हैं तो वो ट्रिक सिक्वेंस यदि आपको याद है तो यह सोच कर भी लगाया जा सकता है ठीक है यहां पर आंसर रहेगा जोदपुर रूटी रानी के नाम से कौन प्रसिद है कितना सरल प्रशन है सेकिंड ग्रेट 2018 में प्रशन आया हुआ है अब बच्चे पूछते हैं कि इतने आसान पूछली आगया है रूटी रानी के नाम से कौन प्रसिद है अब आपको आसान लग रहा है क्योंकि आपने पढ़ा है लेकिन कई बच्चे ऐसे हैं confuse हो जाते हैं यह हमने हंसा भाई के बारे में भी पढ़ा उमा दे भी बढ़ा जोदव आई के बारे में भी पढ़ा ठीक ह तो आसान प्रश्ण है, ऐसा सोच कर छोड़ना नहीं है, कि हमें तो यह आता है, नहीं, हर चीज को गौर से देखना है तो रुठी रानी के नाम से कौन प्रसिद हैं? उमादे निम्न लिखित मैं से किस राजा ने राज्य में जूनागड के लिए का निर्मान कराया था? राजिस्थान पुलिस कॉंस्टेवल परिक्षा का ये प्रस्ण है, कामरान, रावबी का, राई सिंग या बाबर तो किस राजा ने जूनागड के लिए का निर्मान करवाया था अब देखे कितना सरल प्रश्ण है आपका जिसको देखते ही जो है वो आपके दिमाग में इसका आंसर आ गया होगा तो यहाँ पर सभी को इसका आंसर पता है बिल्कुल सभी सही हो राजा राए सींग बीगा नेर के महराजा राए सींग गदी पर कब बैठे तो अभी हमने जब पहले दो प्रश्ण कर लिये थे स्टार्टिंग में तो यह ऑप्शन देखके ही आपको आंसर आ जाएगा संगड़क परिक्षा 2018 में भी यह प्रश्ण आया RPSC 2nd grade 2018 में भी यह प्रश्ण आया 3rd grade के बच्चे बहुत अच्छे से देख लो 2nd grade में जो प्रश्ण आ रहे हैं वो सकता है आपके एक्जाम में आ जाए 1612 इसवी, 1574, 1550 यह 1541 इसमें तो सोचने की भी जरूत नहीं है अकवर ने पीका ने जो है सौपा था राइसिंग को ठीक है गद्दी पर कब बैठे थे तो आपने देखो 1570 से लेकर जब नागोर दर्वार लगता है अकवर का वो 1574 तो आपने नाम किसका सुना है कल्यान मल और राइसिंग का नाम सुना है यहां पर राइसिंग जो है वो गद्दी पर कब बैठे तो आंसर 1574 रहेगा प्रत्वी राज राठोर द्वारा रचित पुस्तक वेली कृष्ण रुक्मनीरी किस भासा में लिखी गई है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्ण और बहुत सारे एक्जामों में यह प्रश्ण आया हुआ है तिंगल भासा में मारवाडी भासा में डिंगल भासा में यह संस्कृत भासा में और ये प्रशन जो है वो सबसे ज़्यादा important और मस्कूर है ये समझ लीजिए कि examiner का जो है वो बहुत ही जो है favorite प्रशन है ये क्योंकि ये प्रशन जो है वो लगभग exam में पूछ ही लेता है तो प्रत्वी राज राठोड द्वारा जो रचित पुस्तक है उसका नाम है बेली कृष्ण डुक्मनीरी किस भासा में है ये उसका जो यहां पर बच्चे दो ही भासा में अटकते हैं पिंगल होगा या डिंगल होगा ठीक है आंसर इसका रहेगा डिंगल भासा ठीक है तो ध्यान रखना है कैसे याद रखोगे देखो यहां पर प्रत्वी राज राठोड राठोड में आप अंतियम जो देखिए यहां पर जो अ कुशन है कि कति पए राजपूर्श आश्कों की सूची नीचे दी गई है राना सांगा चंदर सेन मान सिंग राय सिंग इन में से किनी दो का चयन करें जिन्होंने मुगलों को सहयोग किया अब मेरी ये बातें आपने अगर कई बार सुनी है कोर्स मैं भी यही चीज मैं आपक आवाज है, वो आपके कानों में जो है, इस तरीके से बार बार रिपीट होती है, वो चीज़ आपको याद रह जाती है, आपको पता भी नहीं चलता है, ठीक है, तो यहाँ पर बहुत अच्छे से जो है, वो कुशन देखते ही आपको पता लग गया इसका आंसर, कि मुगलों का सहयोग किस ने किया, ओप्शन देखने की जुरुत भी नहीं पड़ेगी आपको तो, ठीक है, तो यहाँ पर राधपु सास्कों की सूची जो है, वो नीचे दी गई है, जिसमें राना सांगा है, चंदर सैन है, मान सिंग है, और राय सिंग है, तो इन में से दो का चैन कर करना है, ठीक है, तो देखो, इतने सारे प्रेशन हमने कर लिए, तो ये प्रेशन तो और भी ज़्यादा आसान हो गया, चंदर सैन कभी भी अधीनता सुईकार ही नहीं करते हैं, तो मुगलों का सायोग करेंगे ही नहीं, तो यहाँ पर आमेर के मान सिंग और भी कानेर के र इतिहास वाड़ा, डुंगरपूर, धॉलपूर या जोदपूर, है न, तो सिक्वेंस आपने देखा, मारवाड के जब इतिहास बढ़ा, सभी शाषकों का, वटा पर से जो है इसका आंसर लगाते जाहिए, सब का आंसर सही होना चाहिए, और यह बहुत ही सरल प्रश्न है, सिक्वेंस से ही संबन्दित देखिये, हम अभी तक जो है, वो दूसरा प्रश्न तो हम देखी रहे हैं, तो इसका आंसर क्या रहेगा, जोदपूर, ठीक है, ऐसे भी पूछ लिया जाता है, कि गजज सिंग जो है, महाराचा गजज सिंग, इनके बाद के शाषक कौन रहे है ठीक है, ऐसे पूछ लिया जाता है, तब भी आपको पता होना चाहिए, किसे महाराणा प्रताप का पत्थ प्रदर्शक कहा जाता है, सेकिंड गेट 2018 का प्रशन है, राव माल देव, मोटा राजा उदे सिंग, राव चंदर सेन या अमर सिंग राठोर, तो महाराणा प्रता थे, मुगलों को, ठीक है, कोई गण, मतलब दुर्ग या महल को नहीं बनाया था, आज इवन भटकते ही रहे थे, बहुत संगर्स किया था, लेकिन अंतियम टाइम पर कुछ गल्कियों की वज़े से, जो है, इनको इतिहास में, जो है, जिस तरीके से महारा प्रताप को हम आ राओ चंदर से, ठीक है, भूला विस्रा राजा हम इनको कहते हैं, किसे साशक को हस्मत वाला राजा कहा जाता है, तो मैंने यह आपको बता दिया था, RPSC 2nd के 2018 में भी आया, संस्क्रिट एजुकेशन जो डिपार्टमेंट है, 2019 में ये प्रश्न आया, सेरसा सूरी को हस्मत वाला राजा कहते हैं, मान सिंग प्रथम को कहते हैं, राओ माल देव को या चंदर से, फटा पर से इसका आंसर दो, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगना चाहिए, तो यहाँ पर जो next question है, वह भी इसी से संबंदित है, ठीक है, हस्मत वाला राजा, ये एक फार्सी शब्द ह ठीक है, किसको कहा गया, तो मैंने आपको बताया, ये 52 युद्धों का विजेता, ठीक है, कौन है, चाहे ये पूच लिया जाए, हस्मत वाला राजा जो है, किसको कहा गया, या ये पूच लिया जाए, उत्तर आपका एक ही रहने वाला है, तो वो आंसर जो है, वो क्या रहेगा आपका, यहां पर आंसर जो है वो रहेगा, राव मालदेव, ठीक है, इनके पिता का क्या नम था, राव गागा था, तो राव मालदेव जिनको हस्मत वाला राजा किसने कहा, फार्सी इतिहासकारों ने कहा, तो नेक्स्ट देखिए, यह प्रशन जो है, वो आपके लिए और भी सरल हो गया है, पार्सी इतिहासकार ने हस्मत वाला राजा किसे कहा है, पटवार 2011 का प्रशन है, राव चंदर सेन, जोधा, राव मालदेव या राव भीका, तो इसका सब भी आंसर जानते हो, ठीक हो, इसको करने की जरूत नहीं है, नेक्स्ट देखें, सेरसा ने किस साशक के विवहार से रुस्ट होकर, यानि रूट कर मारवार पर आक्रमन किया था, अब सेरसा सूरी जो है, वो मारवार पर आक्रमन करता है, जोधपर पर आक्रमन करता है, ठीक है, गिरी सुमिल का युद्ध होता है, सेरसा सूरी का, तो पटवार परिक्षा 2011 का प्रेश्ण है माल देव, उदे सिंग, चंदर सिंग और राव जोधा वही प्रेश्ण जो है वो रिपीट होते हैं गुमा गुमा कर वही पूछ लिये जाते हैं ठीक है लेंग्विज बस बदल जाती है तो यहाँ पर शेर्शा सूरी का नाम आते ही जो है वो आपका दिमाग में आना चाहिए माल देव का नाम, है ना, आंसर रहेगा माल देव, ठीक है, सबका सही है चंदर सेन अपने राज्य की आम जनता में अलोक प्रिया क्यों हो गए ठीक है, अब ये लाइन जो है, ये लाइन, ये ऐसी लाइन है जो कि कई बच्चे इग्नॉर कर देते हैं ठीक है, पूरा का पूरा चैप्टर पढ़ लेते हैं और ध्यान नहीं रखते हैं अलोक प्रिया क्यों हो गए थे, जब इनके पास धन धाने की कमी हो गई थी, तो इनोंने क्या किया था लूटना प्रारम कर दिया था, ठीक है, इस वज़े से आम जनता जो है, इनसे अलोक प्रिया हो गई क्योंकि महलों में तो रहकर इन्होंने संगर्स किया नहीं जंगलों में रहें और जंगलों में रहने के लिए बहुत सारे खाने पीने की हत्यारों की आविशक्ता पड़ती है तो जब इनके पास सबको समाफ्त हो गया, संगर्श करते करते, इन्होंने क्या किया, लास्ट में लूटना प्रारम किया, इस वज़े से आम जन्ता में ये अलोग प्रिय हो गए, इसी दिए इनको भूला विस्रा राजा पहते हैं आरपी ऐसी सेकेंड किरो 2018 में स्पेशल एजुकेशन 2019 में ये प्रशन आया, जन्ता पर कर बढ़ाए, इस वज़े से हो गया लोग प्रिय है, महाजन वर्ग से धनकी लूट, सामाजिक प्रथाओं में अनावश्यक हस्त शेप, स्वैम की विलासिता पर अत्यदिकल खर्च, अ सामाजिक प्रथाओं में अनावश्यक हस्त शेप करने वाले तो ये नहीं थे, जन्ता पर इन्होंने किसी तरीके का कोई कर नहीं बढ़ाया था, तो यहां पर इन्होंने लास्ट में क्या किया था, कि महाजन वर्ग से उनको लूटना प्रारम कर दिया था, इस बज़े से ये जन्ता में अलोक रिया हो गए, चलिए फटाफट से करिए कुश्यन बहुत सारे हैं, सहा जान द्वारा सहा सुजा के विरुद्ध भेजी गई मुगल सेना का निम्न लिखित में से सेनापती कौन था, कॉलेज व्याक्षिता 2007 का प्रश्न है, अब देखिए फर्स्ट ग और इसमें से यदि आपने टॉपिक को बहुत अच्छे से पढ़ लिया है, तो बिलकुल अगर मैं आपसे जो है, वो चालिस प्रश्न भी पूछ हूँ, तो चालिस के चालिस आपको आने चाहिए, तो बताईए यहां पर महराजा जस्वन सिंग, मिर्जा राजा जे सिंग, चालिस साल हाडा या अनूप सिंग, कई बार देखिये, बोलते बोलते हैं, कुछ चीजे जो है, वो स्लिप हो जाती है, या सोचा कुछ जाता है, लेकिन बोल कुछ और दिया जाता है, तो बच्चे जो हैं, वो पकड़ लेते हैं, बहुत अच्छी बात है यह, क्योंकि कमि करती हूँ, यदि प्रश्न चालिस पूछे जाते हैं, तो बताइए इसका सही आंसर क्या रहेगा, तो कच्वाहा सास्कों से संबंदित जो है, वो प्रश्न अब स्टार्ट हो गए हैं, तो इसका जो आंसर रहेगा, वो रहेगा, ऑप्शन नमबर C, मिर्जा राजा, जैसि ठीक है, नेक्श देखो, जैसिंग दुटिय, जैसिंग दुटिय को सवाई की उपादी किस ने दी, लाइब्रेरियन 2019 का प्रश्न है, औरंग जेव ने, जहांगी ने, अकवर ने, या बावर ने, अब आप सोचो, जैसिंग सेकिंड जब थे, तो उस समय जो है, मुगल चा प्राशक कौन था, तो जैसिंग ने बहुत सारे कारे करवाए थे, जैपुर में, आपको सब याद है, तो बताओ आप इसका सही आंसर, यहां पर किस ने सवाई की उपादी प्रदान की थी, जैसिंग सेकिंड को, तो बिल्कुल जिनको पता होता है, वो तो फटा-फट से जो है, वो आणसर कर देते हैं, तो इसका जो सही आंसर रहेगा, वो रहेगा ओरंग जेव, ठीक है, ओरंग जेव के त्वाई की उपादी प्रदान की थी, जैसिंग को, ठीक है, और जैसिंग ही वो शाशक थे, जि यग जो है किया गया था ठीक है अंतिम हिंदूश आशक थे ये भारत के जिन्होंने अश्व में यग किया था ठीक है पुंटरी गरतनाकर का नाम याद होगा आपको उसे यग के पुरोहित थे जैपुर चित्रकला शैली का स्वन काल किस आशक के काल को माना जाता है जैपुर प्रताप सिंग, ईश्वरी सिंग, सवाई जै सिंग और मान सिंग तो सवाई प्रताप सिंग जिनका नाम वो आपने सभी ने सुना है ठीक है हवा महल जो है बनवाया जिन्होंने तो इनके समय को जो है जैपुर चित्रकला शैली का स्वन काल माना जाता है ठीक है थोड़ा सा याद रखें प्रताप सिंग के समय जो है वो तुंगा का युद्वा पाटन का युद्वा नेक्स्ट दिखिए कुश्यन जैपुर प्रजा मंडल की इस्थापना डैस में डैस के द्वारा की गई ठ मैंनूरामशर्मा मानेक ये लालवर्मा द्वारा उन्ने साटतिस में जम्ना लाल बजाज करपूर चन पार्टनी 1931 में जमनालाल बजाज गंगा सिंग द्वारा 1930 में करपूर चंदपाटनी महात्मा गांधी द्वारा 1931 में तो देखिए यहाँ पर जो हो 2016 में ये प्रस्णु जो हो पूछा गया है लाइप्रेरियन में तो बताइए आंसर क्या होगा जयाप्र प्रजामंडल की सापना किस ने की तो इसका जो सही उत्तर रहेगा हो रहेगा मैंने आपको बताया था पिजह से जयापूर प्रजामंडल और जम्नालाल बजाज अब दो दिनाक भी जो सन है वह भी याद रखनी है 1931 में तो यह आपका सही आंसर रहेगा option number B सिवाजी के साथ पुरंदर की संधी 1655 भी में होती है तो इस पर हस्ताक्षर करने वाला मुगल से अनानायक था जै सिंग पस्ट था जस्वन सिंग था जै सिंग थार्ड या साइस था खन पुरंदर की संधी जो है वो किस किस के बीच में होती है यदि आपको इसका आंसर पता है तो option आप देखते ही आप लगा लोगे किस जैपुर सुरी सिवाजी के साथ पुरंदर की संधी जो होती है त बताईए पूरांदर की संदी जो है वो किस किस के बीच में होती है तो क्या रहने वाला है इसका सही आंसर यहां पर बिलकुल सही आंसर जो रहेगा वह है जैसिंग प्रतम ठीक है ध्यान रखना है जैसिंग प्रतम के बाद के जो साशक है वो हैं सवाई जैसिंग ये भी आपको ध्यान में रखना है तो फर्स्ट ग्रेड में ये प्रेश्म पूछा गया है 2020 में किसे समू की खगोलिये वैदशालाओं का निर्मान महराज़त जैसिंग द्वारा करवाया गया वो समू पूछा है और देखिए दिल्ली जैपूर उज जैपूर उजयन आगरा बनारस दिल्ली जैपूर उजयन आगरा उजयन मतूरा जैपूर जोदपूर दिल्ली मतूरा आगरा तो इसकी तो मैंने आपको ट्रिक ही बताई थी कि सवाई जैसिंग जो हैं उनके द्वारा पांच वैदशालाओं का निमान करवाया गया ठीक है तो मैंने आपको जो बताई थी D, J, Bum, इस तरीके से मैंने आपको ट्रिक बताई थी, ठीके, बहुत अटपटी सी जो है वो, आपको ये ट्रिक लगती है, लेकिन आपको क्या करना है, याद ही तो करना है, याद रहना चाहिए बस, तो D से जो है वो दिल्ली है, J से जैपुर है, P से बनारस है, U से उज्जेन है, और मैं से मथुरा है, क्या रहेगा सही आंसर, तो इसका आंसर रहेगा A, ठीके, इस तरीके से आप लोग भी इस ट्रिक को याद रखें, आमेर का जगत शिरोमणी मंदिर किनके द्वारा बनवाया गया, राजिस्थान पुलिस कॉंस्टिवल परिक्षा 2020 का प्रश्ण है, जगत शिरोमणी मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया, इसकी याद में बनवाया गया, राणा सांगा, भगवन्त दास, उदै सिंग, रा पटा पट से आंसर जो है वो आप देते जाओ तो यहां जो आंसर रहेगा बिल्कुल सही है और सबका ही सही है ये तो इसी तरीके से आप लोग जो है वो मन लगा कर पढ़ाई करते जाएं बिल्कुल आप लोगों के पास टाइम है आराम से करते जाएं सेकंड केट के बच्चे कर चुके है रिवीजन उनकी चल रही है तो इसका जो आंसर होगा रानी कन का वती ठीक है जगत सिंग की याद में बनवाया राजी स्नान के किस शेत्र में जैपूर शहर इस्थित है तो यहाँ पर क्या रहेगा आंसर देखो मेवाड हमने पढ़ा ठीक है तो हमें पता है कि उदैपूर चित्तोडगर यहाँ पर मेवाड पढ़ता है तो जैपूर तो हम देखते हैं कि उत्तर की साइड में चला गया तो यह तो गलत है मारवाड जहां हमने अभी बात की थी जोदपूर की, पाली की, भीका नेर की नागोर की तो यह जो है वो राजिस्थान के पक्ष्मी भाग में चला गया हाडोती, कोटा, बूदी, जहालावाड अब बस्ता क्या है डूनाड ठीक है जैपूर की महरानी गायतरी देवी कि किस वर्स में पहली बार लोकसभा की सदस्यफ बनी राजिस्थान पुलिस कॉंस्टिवल का यह प्रश्न है उनने सो सतक्तर, उनने सो पांशट, उनने सो असी या उनने सो सतासट तो क्या रहेगा, पटा-पट से करिये इसका रहेगा आंसर 1912, ठीक है जैपूर के प्रशिद्ध हवा महल का निमान किसके द्वारा करवाया गया तो अभी मैंने आपको बता ही दिया था राजिस्थान पुलिस कॉंस्टिवल परिक्षा 2020 का है पटा-पट से जो है वो प्लिक करते जाए आप लोग टाइप करते जाए कमेंट में आप्शन कौन सा है A, B, C, D, फटा-पट से करो महाराजा चत्तुर सिंग है सवाई परताप सिंग है, मान सिंग है या परताप सिंग है ठीक है तो यहाँ पर तो है दो आपको देखने को मिल रहे हैं नाम परताप सिंग से संबन देता है तो कन्फूजन आपको C और D में ही रहना चाहिए और A और B तो वैसे ही क्रॉस हो गए तो बताइए फटा-पट से तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो रहेगा सवाई परताप सिंग ठीक है? याद रपना किसने जैपूर जहर की स्थापना की? राजिस्तान पुलिस कॉंस्टेवल 2020 का प्रश्ण है सवाई, राजा, जै सिंग सेकिन ने इश्वरी सिंग सेकिन ने, माधो सिंग ने परताप सिंग ने तो जैपूर सहर किसने बसाया था? कब बसाया था? दोनों ही आपको याद है और आंसर जो है वह आप लगाना है फटाफट से जैपूर सहर वसाने वाले जैपूर में बहुत सारी जो है निर्मान करवाया ठीक है? अस्वो में एक यग करवाया जैमार तोप, ठीक है? ये बनवाई चंद्र महल बनवाया, राम यंद्र समराट यंद्र, ठीक है? नाहर गर्दु बहुत सारी चीज़ें जो है वो आपको इन से समंदित जो है वो मिलेंगी पढ़ने को याद भी है आपको तो आंसर क्या रहेगा? जैपूर सहर की आपना जो है वो किसने की? आंसर रहेगा बिलकुल सबका सही है वेरी गुड सवाई राजा जैसिंग सेकंड तो सवाई आपको याद रखना है ठीक है सवाई? औरंग जेव ने उपादी दी थी किसे राजबूर राजा ने गंदर्व बाईसी के नाम से विद्वानों का एक समूग बनाया था गंदर्व बाईसी के नाम से सवाई परताप सिंग ने, अजीज सिंग ने, सवाई जै सिंग ने या अमर सिंग सेकंड ने पटापर से आंसर तो इसका तो परताप सिंग जो थे ना कौन? सवाई परताप सिंग इनके दरवार में जो है 22 विद्वान थे ठीक है गंदर वाइस ही जो है नाम दिया गया इसको ठीक है तो आपको याद रखना है ये हवा महल का डिजाइन जो है किसके दोरा तयार किया गया हवा महल से संबंदित देखिए प्रेश्ण आ गया हवा महल करिमान किसने करवाया सवाई प्रताप सिंग ने इसका डिजाइन किसके दौरा तैयार किया गया जैसिंग के दौरा लाल चन उस्ता के दौरा रत्तन सिंग या हरी सिंग के दौरा तो जो इसका आंसर सही रहेगा वह रहेगा लाल चन उस्ता ठीक है और सबका ही सही है ये प्रश्नु तो आज हम यहीं तक करेंगे अभी प्रश्न जो है वो और भी है ठीक है काफी प्रश्न है अभी आगे मारवार से ही संबंदित और कछवाह राजवन से संबंदित मारवार से संबंदित प्रश्न हमने कर लिए कछवाह से संबंदित प्रश्न हमें और भी करने हैं तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग दुबारा से एक बर फिर से टेस्ट टिक है जिससे की और भी अच्छे से आप लोगों के सारे प्रषनों जो मुया हो हो जाए तो चलिए बताईएगा कितने प्रषनों जो है वो आपने सही किये हैं आज मैंने काफी प्रष्नों करवा दिये Todos लगभग जो है वो मैंने आपको 35-36 प्रश्ण जो है वो आपको करवा दिये हैं आपको बताना है कि इन 35 में से आपने जो है वो कितने किये हैं सही ठीक है सब बताएंगे ऐसा कोई भी नहीं है जिसने भी टेस्ट दिया है सब भी बताएंगे चाहे उसके 20 माक सी क्यों ना आ करूँगा ठीक है तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से तयारी करते रहिए लगातार करते रहिए क्योंकि मेहनत का फल जो है वो मिलकर रहेगा ठीक है और हमेशा मिलता है थोड़ा सा वक्त जरूर लगता है लेकिन मिलता है मिलेंगे नेक्स वीडियो Thank you